दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी चीज़ आपसे बताना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा चल रही है और आगे भी चलने वाली है। तो अभी तक रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा में जितने भी प्रश्न सामान्य ज्ञान से पूछे गए हैं या फिर जो भी इंपॉर्टेंट है, वो सारे के सारे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिए हैं। आप एक एक करके उनको ज़रूर देख लें। ये सारे प्रश्न आपको पंद्रह लेक्चर में मिल जाएंगे, जिनमें से वो सभी प्रश्न होंगे जो अभी तक परीक्षा में पूछे गए हैं और जो भी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा में आ सकते हैं आने वाली परीक्षा में। तो आप लोग ये पंद्रह लेक्चर जरूर देख लें, क्योंकि प्रश्न लगातार रिपीट हो रहे हैं सारे के सारे शिफ्ट में। इनको अगर आप देखते हैं तो आपकी अगर आगामी परीक्षा है तो आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। आपको ये सारे के सारे प्रश्न फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएंगे। आप एक एक करके सभी को जरूर देख लें।
दोस्तों, अगर आपको चाहिए railway, police, UP triple S C, SSC, bank या फिर किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल, तो आप एक काम तुरंत कर लीजिए। आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Unacademy का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। आपको जिस प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल चाहिए आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको railway, UP triple S C, SSC की लाइव क्लास भी प्रोवाइड कराई जाएंगी।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का रेलवे भर्ती 2018। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस बार कुछ नए नियम लागू किए गए हैं, जिसमें वेटिंग लिस्ट तैयार की जाएगी और आपका सिलेक्शन होने का चांस होगा। अगर उम्मीदवार अपना पद ग्रहण नहीं करता है तो वेटिंग लिस्ट में रहने वाले लोगों को नौकरी दे दी जाएगी। तो आप में से बहुत से लोगों का यही सवाल है मेरे पास आया हुआ है कि सर वेटिंग लिस्ट तैयार कैसे की जाएगी और कब की जाएगी और किस प्रकार से सिलेक्शन होगा वेटिंग लिस्ट में रहने वालों का। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इसी बात को विस्तार से, लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए देख लेते हैं कैसे आखिर आपकी वेटिंग लिस्ट तैयार की जाएगी। तो यहाँ पर आपको पता होगा रेलवे में निकली नब्बे हज़ार से अधिक भर्तियों के लिए अच्छी खबर है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने कहा है कि फरवरी माह में ग्रुप डी की असिस्टेंट लोको पायलट की व टेक्नीशियन के पदों पर जो नब्बे हज़ार से अधिक भर्तियां निकाली गई थी, उसके रिजल्ट के साथ में आपकी वेटिंग लिस्ट निकाली जाएगी। यानी कि जब आपका रिजल्ट तैयार होगा, आपका जब रिजल्ट आए उसके साथ साथ एक वेटिंग लिस्ट आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तब कुछ उम्मीदवारों को वेटिंग लिस्ट में शामिल किया जाएगा। अगर कोई चयनित उम्मीदवार किसी कारणवश ज्वाइन करने से इनकार कर देता है तो वेटिंग लिस्ट में शामिल उम्मीदवार को बुलाया जाएगा, यानी बाद में भी कुछ उम्मीदवारों की किस्मत चमक सकती है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने बताया कि वेटिंग लिस्ट में कुल वैकेंसी के पचास फीसदी उम्मीदवार शामिल किए जाएंगे। तो आपके सवाल का जवाब यही है कि जब आपका रिजल्ट आएगा तो उसके साथ साथ एक वेटिंग लिस्ट आपको मिलेगी, जिसके आधार पर आपका सिलेक्शन होने की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। यानी अगर कोई उम्मीदवार अपना पद ग्रहण नहीं करता है तो उसके स्थान पर आपको नौकरी दी जा सकती है। जो भी लोग वेटिंग लिस्ट में शामिल होंगे उनका चयन भी संभव है। तो ये थी वजह जिस आधार पर आपका सिलेक्शन हो सकता है कम नंबर आने के बाद भी। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। आगे की अपडेट के लिए हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।